Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे OnePlus Nord CE four Lite में अगर आप कोई भी एप्लीकेशंस को इंस्टॉल कर रहे हैं, एप्लीकेशन को अपडेट कर रहे हैं बट वो नहीं हो रही प्ले स्टोर से, या फिर कोई ए पी के है जिसको आप इंस्टॉल कर रहे हैं तो वो नहीं हो रही, या फिर वो भी अपडेट नहीं हो रही, तो ये जो प्रॉब्लम है अगर आप इसे ठीक करना चाहते हैं तो क्या सॉल्यूशन रहेगा वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. अगर आपको प्ले स्टोर में एप्लीकेशन अपडेट और इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम आती है तो आपको सेटिंग्स में जाना होगा, देन ऐप्स पे क्लिक करें, ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करिएगा, सर्च बार पे करना है क्लिक एंड यहाँ पे आपको सर्च करना होगा प्ले स्टोर। पहले आपको गूगल प्ले स्टोर मिलेगा, आप इस पे क्लिक करें, देन आप इसके स्टोरेज यूजेज पे क्लिक करिएगा और आप इसका डाटा क्लीन करिएगा। ठीक है, डाटा क्लीन करने के बाद में हमें बैक आना है और यहीं पे हमें थ्री डॉट पे क्लिक करके सो सिस्टम करना होगा, अगेन सर्च करना है और यहाँ पे हम सर्च करेंगे डाउनलोड, तो हमें डाउनलोड मैनेजर शो करेगा, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। देन हम इसके स्टोरेज पे जाते हैं और इसका भी डाटा क्लीन कर देते हैं। ठीक है, सिंपल आपको यह दो मेथड का यूज़ करना है। देन प्ले स्टोर से एप्लीकेशन अपडेट या फिर इंस्टॉलेशन में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, और अगर आपको ए पी के इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम आती है, अपडेट में प्रॉब्लम आती है, तो आपको अबाउट डिवाइस में जाना है और आपको अपने मोबाइल का वर्जन चेक करना है। जैसे कि अभी फ़िलहाल वर्जन चल रहा है एंड्रॉयड 14। अब जो ए पी के आप लोग इंस्टॉल कर रहे हैं उसको आपको ये देखना है कि वो एंड्रॉयड 14 में वर्किंग है या फिर नहीं, क्योंकि काफ़ी लोग जो है वर्जन के हिसाब से ए पी के को इंस्टॉल नहीं करते, जिसकी वजह से आपको इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो जो भी एप्लीकेशन आप लोग इंस्टॉल करिएगा अपने मोबाइल के वर्जन के हिसाब से इंस्टॉल करिएगा, आपको इंस्टॉलेशन और अपडेट में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.